नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम roket Inscticide के ऊपर, जो कि pi कंपनी का एक दमदार प्रोडक्ट है, बहुत ही पुराना प्रोडक्ट है और काफ़ी ज़्यादा तीखी स्मेल वाला प्रोडक्ट है, यानी कि सिर चकरा देती है जो स्मेल, जिसको आप अमूमन यूज़ करोगे तो मास्क लगा के यूज़ करना मैक्सिमम, और बहुत ही ज़्यादा तेज़ इंसेक्टिसाइड रहता है, जिससे कि कीट एक तो आपके खेत में आएंगे ही नहीं बिल्कुल भी, जो होंगे वो दम घुट के मर जाएंगे। बहुत ही जो है दमदार इंसेक्टिसाइड का काम करता है, जो कि ज़्यादातर जो है जितनी प्रकार की आपकी फसल में सुंडियाँ रहती है उन सबको जो है पूर्ण तरीके से नियंत्रित कर लेता है, उन्हें मार देता है या फिर खेत में आने ही नहीं देता। और भी बहुत सारे टिड्डे वगैरह कीड़े मकोड़े रहते हैं जिनको ये खेत में आने ही नहीं देता, बहुत ही ज़्यादा तीखी स्मेल रहती है। और इसका जो वेटिंग पीरियड यानी कि जो असर दिखाता रहता है वो बहुत लंबा इसका असर चलता है, लगभग 10 से 12 दिनों तक जो है ये असर दिखाता रहता है। और इसमें प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत ये है दोस्तों कि आपकी जब भी कोई भी फसल की हार्वेस्टिंग हो रही होती है तो कम से कम जो है 12 से 14 दिन का गैप रखें हार्वेस्टिंग से पहले इसको इस्तेमाल करने का। और इसको जो आप सभी प्रकार की फसलों में इस्तेमाल वैसे कर सकते हो, पर जो प्रेफरेबल रहता है दोस्तों वो कपास रहता है, यानी कि कॉटन की फसल के लिए इसको ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। पर आप इसको सभी प्रकार की फसलों में इस्तेमाल कर सकते हो। भिंडी हो गया आपका, टमाटर हो गया, शिमला मिर्च हो गया आपका, बागवानी क्षेत्र में सेब, अनार वगैरह फसलों में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। पर उसमें यह है दोस्तों कि अत्यधिक गर्मी, अगर टेम्परेचर जो आपका रहता है 35, 36, 38 डिग्री से ऊपर रहता है तो थोड़ा अवॉइड करें फ्लावरिंग स्टेज में, क्योंकि इससे थोड़ा फूल झड़ने की समस्या आपकी रहती है अगर आप फ्लावरिंग स्टेज में इसको इस्तेमाल करते हो। और साथ ही साथ हार्वेस्टिंग से पहले, जैसे धान जैसी फसलों में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हो, उसकी कटाई से पहले जो है कम से कम 14 दिन का गैप रखें, उससे पहले इसका छिड़काव करें, क्योंकि धान में जो है बहुत सारी सुंडियाँ आपकी रहती हैं, बहुत सारे टिड्डे रहते हैं जिनको आसानी से ख़त्म कर लेता है और काफ़ी ज़्यादा तीखी इसकी बदबू रहती है, महक रहती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा तीखी होती है दोस्तों। और इसमें जो आपका टेक्निकल जो डला रहता है दोस्तों वो रहता है Profenophos 40% और दूसरा जो साथ में रहता है कंबाइन में cypermethrin 4% इसमें डला रहता है आपका। और जो असर करता है दोस्तों बड़ा ज़बरदस्त इसका असर रहता है, काफ़ी लंबे समय, लगभग 4-5 साल से मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ, कभी कभार इसका इस्तेमाल कर देता हूँ तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। बहुत ही ज़्यादा तीखी स्मेल रहती है जिससे कि थोड़ा अवॉइड भी करता हूँ मैं इसको, पर फिर भी दोस्तों अगर कोई और इलाज ना रहे तो उसके बाद इसका इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि मैक्सिमम जो है रिज़ल्ट अच्छे मिलते हैं। तो बात कर लेते हैं इसकी डोज़ की। डोज़ जो दोस्तों वो रहता है इसका 2 एम एल पर लीटर पानी के हिसाब से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों जो एकड़ का डोज रहता है आपका वो रहता है दोस्तों लगभग जो है 500 एम एल के आसपास जो है आप इसको पर एकड़ इस्तेमाल कर सकते हैं। पर 2 एम एल पर लीटर के हिसाब से आप टंकी में इस्तेमाल करते हो, 15 से 18 लीटर की जो भी आपकी टंकी रहती है उसमें तो अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। टमाटर जैसी फसल में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मेन जो रहता है आपका फ्लावरिंग आने से पहले, यानी कि जो 25 से 30 दिन का समय रहता है, या फिर जब उसकी फ्लावरिंग जो है लगभग ख़त्म होने वाली होती है, यानी कि साठ दिनों के बाद या पचपन दिनों के बाद, साठ दिनों के बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ख़ास तौर पे जो है पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास दिनों के भीतर इसका इस्तेमाल ना करें, इतने दिनों के बीच में साठ दिनों के बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपका पकने जो है टमाटर तैयार होने वाला होता है, फ्रूटिंग बिल्कुल कच्ची रहती है, उस वक्त इसका इस्तेमाल कर सकते हो। पके हुए पे ना इस्तेमाल करें क्योंकि इसका थोड़ा असर रह जाता है, जिससे कि जब आप मार्केट में लेके जाओगे तो दूसरों की सेहत पे भी असर पड़ता है। और प्राइस की बात कर लें दोस्तों तो ज़्यादा महंगा नहीं है। ये वाली पैकिंग आप देख रहे हो कि सौ ग्राम सौ एम एल की पैकिंग है तो लगभग डेढ़ सौ रुपये प्राइस लगा हुआ है। जो लीटर की पैकिंग आपको पड़ती है लगभग जो है आठ सौ रुपये के आसपास जो लीटर की पैकिंग भी मिल जाती है, या वेरी करता है आपके बीज भंडार वाले कितने आपको देते हैं, थोड़ा बहुत सौ दो सौ रुपये ऊपर नीचे फ़र्क पड़ जाता है। तो इसी के साथ दोस्तों अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।